जो लोग मेरे इस चैनल पर नए हैं या फिर मेरा ये वीडियो किसी और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर देख रहे हैं, वो मेरा YouTube channel Political Tamasha with doctor Arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स एकदम टाइम पर मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियोस इंफॉर्मेटिव लगते हैं, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, तो आप अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। कैसे सपोर्ट कर सकते हैं? एक तो इसके पेट्रॉन बनकर के सपोर्ट कर सकते हैं और दूसरी है इसकी मेंबरशिप लेकर के। और पेट्रॉन कैसे बना जाता है, इसका लिंक मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, जिस पर क्लिक करके आप डायरेक्टली अपने इस चैनल के पेट्रॉन बन सकते हैं। और मेंबरशिप लेने का लिंक भी मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, जिस पर क्लिक करके आप डायरेक्टली अपने इस चैनल के मेंबर बन सकते हैं। तो चलिए आज के सियासी तमाशे के सफर को शुरू करते हैं। अमेरिकी प्रेसिडेंट joe biden के इज़राइल पहुंचने से पहले ही बेंजामिन netanyahu ने gaza के एक हॉस्पिटल पर बॉम्ब गिराकर बाइडेन को तकरीबन 800 बेगुनाह मासूम फिलिस्तीनियों की लाशों का तोहफा दे दिया है। gaza के हॉस्पिटल पर किया गया इजरायली हमला इस दशक का सबसे बड़ा आतंकवादी हमला है। फिलिस्तीन के हॉस्पिटल पर इजराइल के बॉम्ब गिराने के बाद अमेरिकी न्यूज़पेपर न्यूयॉर्क टाइम्स को खून से सने तमाम फुटेजेस कराहती इंसानियत को देखने के बाद तीन बार हेडलाइंस बदलनी पड़ी है। फिर भी भारत की हिटलर शाही इजराइल के साथ खड़ी हुई है और ये the so called tolerant society के लोग भी इजराइल के साथ हैं। आतंकवाद के डीलर्स खुद को लीडर बताने का सियासी तमाशा करने में लगे हुए हैं। gaza में ज़ायनिस्ट आतंकी हमले में शहीद हुए लोगों की लाशों के बीच डॉक्टर्स प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। टॉमी मीडिया के जो कारिंदे ज़ायनिज्म के एजेंट बनकर नए भारत से ज़ायनिस्टों का एजेंडा चलाने इजराइल गए हुए हैं, वो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को कवर नहीं करेंगे। वहीं व्हाइट हाउस ने कहा है कि इजराइल ने अल अहली हॉस्पिटल पर हमले की जिम्मेदारी से साफ तौर पर इनकार किया है और बताया है कि उसका इससे कोई लेना देना नहीं है। अब ये बताएंगे कि जीसस क्राइस्ट को भी हमास ने कत्ल किया था क्या? खैर, अरब लीग देशों ने joe biden के साथ होने वाली बैठक अब रद्द कर दी है। दोस्तों, al ahli hospital में हुई बमबारी, जिसमें 800 से तकरीबन हजार फिलस्तीनी मारे गए हैं, उसने इजराइल के झूठ की हमास का बम गलती से वहां गिर गया उसको बेनकाब कर दिया है, क्योंकि हमास के पास इस तरह के बम तो है ही नहीं। इजराइल ने हॉस्पिटल को बाकायदा वार्निंग देकर उस पर बॉम्ब गिराया है।
इज़राइल के नेता ने ऐलान करके बॉम्ब दागे हैं, फिर उसको ट्वीट भी किया, बाद में उस ट्वीट को डिलीट कर दिया। सुने
He is a liar. His uh, spokesperson and digital spokesperson tweeted that Israel did the hit, thinking that there is around this hospital a base for Hamas, and then he deleted that tweet. We have a copy of that tweet, and Talal can share with you that tweet. Now they change the story to try to blame the Palestinians. It is a lie, and they, the Israeli spokesperson of the army, about a week ago, made a statement in which he said, evacuate the hospitals, the hospitals are target, and in fact, they hit one hospital a week ago. So their, their intentions is evacuate or hospitals will be hit, and they are responsible for that crime, and they cannot fabricate stories.
दोस्तों, तमाम रिपोर्टों के मुताबिक इज़राइल के पास ऐसा कोई सबूत नहीं है कि हॉस्पिटल में बॉम्बबारी हमास ने करी है। फिलिस्तीन की रॉकेट में इतना दम तो है ही नहीं कि वो इतना बड़ा नुकसान कर पाए। बड़े बेखौफ होकर इज़राइल के ही जर्नलिस्ट ने इज़राइल के इस झूठ को सामने ला दिया है। वहीं दूसरी तरफ इज़राइल की तरफ से हॉस्पिटल पर बॉम्ब गिराकर 800 से तकरीबन 1000 लोगों की हत्या पर iran ने कहा है कि बस अब हो चुका है, जंग का ऐलान होगा। देखते हैं ये सिर्फ धमकी है या कुछ एक्शन भी होता है। वहीं जब gaza में इज़राइल अपना आतंकी खेल खेल रहा है तो इधर नए भारत में एक खास ग्रुप के लोग उसी इज़राइल के सपोर्ट में नारे लगा रहे हैं। तो दोस्तों, 7 अक्टूबर को हमास की तरफ से इज़राइल पर हमले के बाद आज तकरीबन 12वां दिन है और इन 12 दिनों में भारत से इज़राइल की इस जंग को कवर करने गया टॉमी मीडिया इजरायली टैंकों को 12 बार gaza में घुसकर आधा gaza कब्जा करवा चुका है और 120 बार हमास को तबाह और बर्बाद कर चुका है। जबकि हकीकत यह है कि इजरायली फौज gaza की जमीन पर घुसने की हिम्मत भी नहीं कर पा रही है और पिछले 12 दिनों से सिर्फ हवाई हमले करके सिविलियन को टारगेट किया जा रहा है और उनकी मौतों को हमास के लोगों की मौत बताकर वाहवाही लूटी जा रही है। Secretary general of the United Nation के तमाम क्रिटिसिज्म और अमेरिका के प्रेसिडेंट की वार्निंग के बावजूद कल इजरायली सेना ने gaza के बैप्टिस्ट al ahli arab hospital पर बमबारी कर दी और वहां के हेल्थ मिनिस्ट्री के मुताबिक हॉस्पिटल में हुए इस हमले में सैकड़ों लोग मारे जा चुके हैं। अपने ही मुल्क में भारी विरोध झेल रहे इजरायली प्रधानमंत्री बेंजामिन netanyahu ने ऐलान किया है कि gaza पट्टी में कोई बेगुनाह लोग है ही नहीं।
यह है जेनीवा समझौते का असली चेहरा। और इसके बावजूद कुछ यूरोपियन मुल्क इज़राइल को सपोर्ट देते हुए दिख रहे हैं। अमेरिकी प्रेसिडेंट इसी सपोर्ट के तहत आज tel aviv पहुंच चुके हैं। इज़राइल ने पिछले दिनों गाजा के लोगों को वार्निंग दी थी कि वो गाजा पट्टी का नॉर्दर्न इलाका खाली करके साउथ के हिस्से में चले जाएं। इसके बावजूद कि यूनाइटेड नेशन के स्पोक्स पर्सन स्टीफन डुजारिक ने बयान दिया था कि 11 लाख लोगों को साउथ के इलाके में भेजने के लिए कहना इज़राइल का यह बेहद इनह्यूमन एक्ट होगा। ध्यान दीजिए कि पिछले 13 अक्टूबर को इज़राइल ने सिर्फ 22 घंटों के अंदर नॉर्दर्न गजा से तकरीबन 11 लाख लोगों को निकलने का हुक्म दे दिया था और तकरीबन 7 लाख लोगों ने इस इलाके को खाली भी कर दिया है। लेकिन 24 घंटे के अल्टीमेटम के बावजूद आज 5 दिन के बाद भी इज़राइल गाजा में घुसने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहा है। मतलब उसे पता है कि गाजा उसके लिए कब्रगाह है, जहां वो घुसा तो पूरी तरह से दफन हो जाएगा। दरअसल इज़राइल से लगी गाजा पट्टी की नॉर्दर्न बॉर्डर से लेकर पूरे गाजा में हमास ने जो टनल्स, जो सुरंगों का जाल बिछाया है, जानकारों के माने तो ये दिल्ली मेट्रो की लाइन के मुकाबले 4 गुना से भी ज्यादा बड़ा है। इन टनल्स में नीचे से लेकर ऊपर तक मार करने वाली बैलिस्टिक मिसाइलें लगी हुई हैं। सुरंगों की तादाद तकरीबन 2500 बताई जाती है और ये नेटवर्क इतना सीक्रेट और इतना मजबूत है कि इज़राइल और अमेरिका के मजबूत सैटेलाइट सिस्टम भी उन्हें ट्रेस नहीं कर पा रहे हैं। यहां तक कि इज़राइल डिफेंस फोर्सेस जैसी सबसे एडवांस मिलिट्री फोर्स भी इसका पता नहीं लगा पाई। इन सुरंगों को इज़राइल डिफेंस फोर्सेस यानी आईडीएफ ने गजा मेट्रो का नाम दिया है। इन्हीं सुरंगों से हमास के लड़ाके कंधे पर रॉकेट लॉन्चर रख करके मार देते हैं। हमास इनका इस्तेमाल इजिप्ट और लेबनान से मदद पाने के लिए करते हैं। ये सुरंगें कई किलोमीटर तक जमीनों के अंदर फैली हुई हैं। आने जाने के अलावा इनका इस्तेमाल सामान के ट्रांसपोर्ट के लिए भी किया जाता है। इसमें न सिर्फ कई ट्रकें बल्कि टैंक्स भी आ जा सकते हैं। इसके साथ ही साथ यहाँ पर रॉकेट और गोला बारूद को स्टोर करने के लिए भी जगह मौजूद है। यहीं पर हमास के कमांड और कंट्रोल रूम्स भी है। ये इतनी खुफिया है कि आईडीएफ के जेट्स और सर्वेलेंस ड्रोन तक इन्हें सूंघ नहीं पाए हैं। इन्हीं सुरंगों की मदद से हमास ने इजरायली सेना की नाक में दम कर दिया हुआ है। हमास की ये सुरंगें गाजा की घनी आबादी वाले इलाकों में फैली हुई हैं, जहां इजरायली हमलों की उम्मीद कम ही रहती है। हमास की भूल भुलैया कहे जाने वाले ये टनल्स, ये सुरंगें सीमेंट और मजबूत स्टील से बनी हुई हैं और ये इतनी मजबूत है कि इन पर हवाई हमलों का भी असर नहीं होता है।
ऐसा माना जा रहा है कि हमास ने 200 इजरायली बंधकों को 500 किलोमीटर में फैली इन्हीं सुरंगों में कहीं रखा हुआ है, जिन्हें छुड़ाने का घरेलू दबाव सबसे ज्यादा बेंजामिन netanyahu पर है। इज़राइल में हर दिन इसे लेकर प्रोटेस्ट हो रहे हैं। दरअसल ये सुरंगें ही हमास की मजबूती और इजरायली सेना के लिए कब्र है और इसीलिए पिछले 14 दिनों से इजरायली सेना बस गजा पट्टी के अंदर घुसने की वार्निंग पर वार्निंग ही बस दिए जा रही है। इजराइल फौजों पर इन सुरंगों की खौफ की वजह यह भी है कि इन सुरंगों के चलते इजराइल की फौज को सन 2006 में भारी नुकसान हुआ था, जब इजरायली सेना गजा में घुसी और हमास ने इन्हीं सुरंगों में से उन पर हमला करके उनको भारी चोट दी थी। नया भारत का टॉमी मीडिया जो दिखा रहा है वो सच नहीं है। हकीकत यह है कि इस जंग में सिर्फ मासूम, सिर्फ बेगुनाह लोग ही मारे जा रहे हैं और जो इस जंग के लिए जिम्मेदार हैं वो बस वार्निंग पर वार्निंग दिए जा रहे हैं। इज़राइल का नफरती प्रधानमंत्री बेंजामिन netanyahu बस अपनी जिद और सियासी जमीन बचाने के लिए अड़ा हुआ है और उसे बाईपास रास्ता देने के लिए अमेरिकी प्रेसिडेंट आज इज़राइल पहुंच गए हैं। तो वहीं दूसरी तरफ रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन बिना किसी तय प्रोग्राम के चीन पहुंच चुके हैं। iran ने इज़राइल पर हमला करने की वार्निंग दी है तो लेबनान ने उस पर हमला कर दिया है। बाकी का सियासी तमाशा सऊदी अरब संभाल रहा है। कुल मिलाकर ज्यादातर जानकारों का मानना है कि इस बार गजा पट्टी में इज़राइल फंस चुका है। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी दूसरे नए सियासी तमाशे के साथ। जय हिंद, सत्यमेव जयते, अल्लाह हाफिज। दोस्तों, हमारा पूरा वीडियो और दूसरे और वीडियोस देखने के लिए हमारा YouTube channel Political Tamasha with Dr.Arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स एकदम टाइम पर मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियोस इंफॉर्मेटिव लगते हैं, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है तो आप अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं इसके पेट्रॉन बन करके या फिर इसकी मेंबरशिप लेकर के। और पेट्रॉन का लिंक भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और मेंबर बनने का लिंक भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, जिस पर क्लिक करके आप अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। और आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं हमारे ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर। मेरा ट्विटर हैंडल है at the rate of Arshi Aziz Khan. Thank you. मिलते हैं अगले वीडियो में।